बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students. Today we are going to study about high blood pressure. Normal blood pressure ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, ठीक है जी। ब्लड प्रेशर क्या करता है? हार्ट जब पंप करता है तो प्रेशर के साथ पूरे ब्लड को पूरे सर्कुलेटरी सिस्टम में फैलाता है, मूव करता है। अगर ये प्रेशर नहीं होगा तो टिश्यूज और ऑर्गन्स को ब्लड ही नहीं मिलेगा, ठीक है जी। आपने चैप्टर टू में पढ़ा था कि हार्ट से ब्लड आर्टरीज में जाता है, आर्टरी से कैपिलरी में, कैपिलरी से वेन में, फिर हार्ट में, और हर सेल को जो ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन चाहिए वो तभी मिलेगी जब हार्ट प्रेशर के साथ ब्लड हर सारी जगहों पे भेजे। बाज़ औक़ात नॉर्मल लोगों को भी ब्लड प्रेशर थोड़ी देर के लिए हाई हो जाता है, जैसे एक्सरसाइज करें, हैवी एक्सरसाइज करें, या डर लग जाए या गुस्सा आ जाए, इन तीनों सिचुएशंस में नॉर्मल लोगों का भी ब्लड प्रेशर हाई होता है। उस वक्त ज़रूरत होती है हाई ब्लड प्रेशर की, सेल्स को ज़्यादा ब्लड चाहिए होता है, ठीक है जी। लेकिन ये वाला ऐसे जो ब्लड प्रेशर हाई होता है नॉर्मल लोगों का, वो थोड़ी देर में लो हो जाता है, नॉर्मल पे आ जाता है। लेकिन अगर ब्लड प्रेशर बहुत हाई हो रहे या हाई रहे मुसलसल या बहुत लो, दोनों सूरतें जो है ना वो लाइफ थ्रेटनिंग है, ठीक है जी। तो हाई ब्लड प्रेशर जो है वो अगर मुस्तकिल हाई रहे तो ये एक सीरियस डिजीज बन जाती है और उसको कहते हैं हाइपरटेंशन। इस सूरत हाल में चेकअप ज़रूरी होता है कि डॉक्टर को अपना चेकअप कराएँ रेगुलर और ख़ुद ख्याल रखें, क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर का कोई सिम्टम नहीं है। सिम्टम कहते हैं अलामत, जैसे आ, कुछ बीमारियों में बुखार तेज़ हो जाएगा या कुछ और। इसमें जो है ना शुरू में पहली दूसरी दफ़ा जब लोगों को हाई ब्लड प्रेशर होता है तो उनके सर में दर्द वगैरह हो सकता है, लेकिन फिर बॉडी जो है ना उसको नॉर्मल ले लेती है। और हो सकता है कि किसी पर्सन का ब्लड प्रेशर बहुत हाई हो और उसको कोई भी सिम्टम ना हो, यानी उस वक्त उसे कोई तकलीफ ना हो रही, ये भी हो सकता है। उससे लो ब्लड प्रेशर पे हो सकता है किसी और को तकलीफ हो रही हो, ठीक है जी। लेकिन अमूमन जो हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट होते हैं उनका ब्लड प्रेशर अगर बगैर अगर वो दवाई नहीं उन्होंने ली तो उनका ब्लड प्रेशर बहुत हाई भी हो जाएगा तो उन्हें पता नहीं चलेगा। इस सूरत हाल में क्या होगा कि उसने जो डैमेज करना है हाई ब्लड प्रेशर ने वो डैमेज कर देगा। क्या डैमेज होता है? ये ब्लड वेजल्स को डैमेज करेगा। अगर दिल की ब्लड वेजल्स को डैमेज करेगा तो हार्ट अटैक हो जाएगा। अगर ब्रेन की ब्लड वेजल्स को डैमेज करेगा तो ब्रेन हेमरेज हो जाएगा, जिसके नतीजे में फालिज हो जाएगा, दिमाग की रग फट जाएगी। ब्रेन हेमरेज का क्या मतलब है? दिमाग की रग फट जाएगी और फिर फालिज हो जाएगा या खुदा ना खास्ता डेथ भी हो सकती है। हार्ट अटैक अभी नेक्स्ट टॉपिक है, उसको फिर हम उसमें डिस्कस करेंगे। किडनी फेलियर का क्या मतलब है कि गुर्दे फेल हो जाएंगे, गुर्दे काम नहीं करेंगे, उसके अंदर भी जो ब्लड वेजल्स हैं वो बर्स्ट हो जाएंगी, ठीक है ना। तो तीनों काम बहुत ख़तरनाक हैं जो हो सकते हैं, इसलिए इस बीमारी को कहते हैं साइलेंट किलर। साइलेंट किलर का क्या मतलब है कि पता भी नहीं चल रहा कि ब्लड प्रेशर हाई है और इतने बड़े बड़े नुकसान भी हो गए।
दुनिया में सबसे ज़्यादा डेथ्स जो होती हैं वो कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस की वजह से होती हैं, जिसके पीछे जो बड़ी वजह होती है वो हाई ब्लड प्रेशर होती है। इसलिए हाई ब्लड प्रेशर को मामूली बीमारी नहीं समझना चाहिए, ये बहुत ख़तरनाक बीमारी है। और सिर्फ इस चीज़ के ऊपर कि मेरे सर में दर्द नहीं हो रहा या मुझे चक्कर नहीं आ रहे या मुझे पता नहीं चल रहा, पता नहीं चलता, अक्सर औकात पता नहीं चलता। इसलिए ज़रूरी क्या है कि जैसे ही शक हो डायग्नोज करवाएं। डायग्नोसिस के लिए क्या ज़रूरी है? ये बीपी अपरेटस के ज़रिए अपना ब्लड प्रेशर मेजर करना। इस बीपी अपरेटस को कहते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर। कई तरह के स्फिग्मोमैनोमीटर हैं। ये जो डायग्राम में शो हुआ हुआ है ये ऑटोमेटिक बीपी अपरेटस है, ठीक है ना। इसके अलावा एक मरकरी वाला भी होता है, एक छोटा डायल वाला भी होता है। कोई भी हो जिसको सही चेक करना आए वो चेक करे। पेशेंट अगर हैं हाई ब्लड प्रेशर के, वो अपने घर में ऐसी डिवाइस रख लें और रेगुलरली अपना ब्लड प्रेशर चेक करते रहें। लेकिन डायग्नोसिस और ब्लड प्रेशर चेक के साथ जो यूज़ ऑफ मेडिकेशन है as advised by the doctor, अपनी मर्जी से दवाई ना चेंज करें, डॉक्टर से अपनी दवाई सेट करवाएं और उसके मुताबिक ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें, ताकि ये कॉम्प्लिकेशंस ये कॉम्प्लिकेशंस हैं ब्लड प्रेशर हाई होने की, इनसे बचा जा सके, ठीक है ना। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना दवाइयों के ज़रिए, लाइफस्टाइल चेंज के ज़रिए बहुत आसान है, लेकिन इन बीमारियों के बाद हेल्थ को या नॉर्मल लाइफ एक्टिविटी को मेंटेन रखना तकरीबन नामुमकिन है। हार्ट अटैक हो जाए या ब्रेन हेमरेज हो जाए या किडनी फेलियर हो जाए तो ज़रूरी नहीं कि बंदा मर जाएगा, हो सकता है उसके बाद कई साल ज़िंदा रहे, लेकिन किस हाल में ज़िंदा रहेगा ये एक बहुत क्वेश्चनेबल बात है, ठीक है ना। तो इसको सोचना और इसके मुताबिक अमल करना बहुत ज़रूरी है। और लेटेस्ट ट्रेंड्स जो ये हैं कि टीनेजर्स को भी बहुत ज़्यादा हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो रही है। पहला समझा पहले समझा जाता था कि ये 40-50 साल की उम्र के बाद होता है ब्लड प्रेशर का problem, but now internationally it is recognise कि किसी भी टीन एज से ही शुरू हो जाता है लोगों को प्रॉब्लम। उसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है समझने की कि ब्लड प्रेशर जो है ना वो हर वक्त हाई नहीं रहता, ये 24 घंटे में फ्लक्चुएट करता रहता है। 24 घंटे में एक दफ़ा भी ब्लड प्रेशर हाई हुआ तो कुछ भी हो सकता है। जितना यंग एज में ब्लड प्रेशर हाई होगा उतने ज़्यादा नुकसान होंगे। और ब्लड प्रेशर को समझने के लिए एक ये चार्ट बड़ा ज़रूरी है। दो रीडिंग्स होती हैं ब्लड प्रेशर की जो ये डिवाइस बताती है। एक टॉप रीडिंग नंबर होता है, एक बॉटम नंबर होता है, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक कहते हैं। आप अभी ये समझ लें कि जो आइडियल ब्लड प्रेशर है उसकी रेंज क्या है कि ऊपर वाली वैल्यू 90 से 120 तक आए वो ठीक है, नीचे वाली वैल्यू 60 से 80 तक आए वो ठीक है। ये आइडियल ब्लड प्रेशर की रेंज है।
इससे कम यानी 90 बाई 60 से अगर कम हो तो लो ब्लड प्रेशर है। 120 बाई 80 से अगर हाई हो, कितना? 120 से 140 की रेंज और 80 से 90 की रेंज, तो इसको कहते हैं प्री हाई ब्लड प्रेशर। यानी जिन लोगों का कभी कभी ये वाला ब्लड प्रेशर हो रहा है, वैल्यू आ रही है मशीन के ज़रिए, तो उन्हें इस चीज़ को समझ लेना चाहिए कि वो हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी की तरफ जा रहे हैं। हाई ब्लड प्रेशर क्या है? 140 ऊपर वाली रीडिंग जब भी 140 से हाई हो और नीचे वाली रीडिंग जब भी 90 से हाई हो, ये और भी इससे आगे जा सकती है। बाज़ लोगों का टू टू हंड्रेड से भी बहुत ऊपर ब्लड प्रेशर चला जाता है ऊपर वाला, नीचे वाला 150 तक भी चला जाता है, खुदा ना खास्ता उसमें तो फिर समझें कि इसमें से कोई एक काम या तीनों इकट्ठे हो ही जाएंगे, ठीक है ना। अब रिस्क फैक्टर्स क्या हैं जिनकी वजह से risk of high blood pressure यानी हाइपरटेंशन की बीमारी बढ़ सकती है? अगर हमारे फूड में फैट ज़्यादा हो या सॉल्ट ज़्यादा हो, चिकनाई वाली चीज़ें, नमक वाली चीज़ें, नमक बहुत ख़तरनाक है, चिकनाई फूड में बहुत ख़तरनाक, कम से कम इनको लें। सॉल्ट जिनके फैमिली में अगर ये भी बीमारी ऐसी जो फैमिली हिस्ट्री से जिसका ताल्लुक है, तो जिनकी फैमिली में है या नहीं है, आम इंसान को एक चम्मच, एक चाय का चम्मच नमक से ज़्यादा पूरे दिन में नहीं लेना चाहिए। कम से कम आटे में गूंद, आटा जो गूंदे उसमें नमक ना डालें। किसी फ्रूट वेजिटेबल सैलेड के ऊपर कभी नमक ना डालें। आ, सालन में कम से कम नमक डालें, चावलों में कम से कम नमक डालें। अपनी सॉल्ट के टेस्ट को लो पे लेके आएं, जितना बढ़ाएंगे उतना नुकसान है। स्मोकिंग की वजह से आर्टरीज हार्ड हो जाती हैं, इस वजह से हाई ब्लड प्रेशर होता है। वजन ज़्यादा होने की वजह से लो ब्लड प्रेशर का भी प्रॉब्लम हो सकता है, हाई ब्लड प्रेशर का भी प्रॉब्लम हो सकता है। डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जो जिस्म की सारी बीमारियों को बढ़ाने की सलाहियत रखती है, इसलिए हाई ब्लड प्रेशर को भी बढ़ा लेती है। और लैक ऑफ एक्सरसाइज, वही काउच पोटैटो बनेंगे, हिलेंगे जुलेंगे नहीं, मेहनत नहीं करेंगे, काम नहीं करेंगे, एक्सरसाइज नहीं करेंगे, वॉक नहीं करेंगे, तो ब्लड प्रेशर हाई होगा। स्ट्रेस, स्ट्रेस कातिल है हमारे दिल, दिमाग और ब्लड प्रेशर सबका। स्ट्रेस और एंगर मैनेज, स्ट्रेस मैनेजमेंट और एंगर मैनेजमेंट सीखें। ये वो दो चीज़ें हैं जो अल्लाह पे भरोसा करने वाले मुसलमान में नहीं होनी चाहिए। कहाँ हमारे अंदर कमी है वो समझें और उसके लिहाज से उसको काबू में करें, और इन सब चीज़ों को अवॉइड करेंगे तो हेल्दी रह सकते हैं। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह कि पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में हाई ब्लड प्रेशर का इंसिडेंस बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान में जो एडल्ट पॉपुलेशन है उसके 50 परसेंट लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी है, जिसमें से सिर्फ 20 परसेंट को पता है और वो इलाज करा रहे हैं। 30 परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं है। इसलिए पाकिस्तान में बहुत हार्ट पेशेंट हैं, पाकिस्तान में बहुत लोगों को ब्रेन हेमरेज होता है और उसकी वजह से डेथ या फालिज होती है। पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा किडनी फेलियर के पेशेंट्स। इन सब बीमारियों के पीछे जो रूट कॉज है हाई ब्लड प्रेशर, इसको दुश्मन समझें और इसको काबू में करें।
अच्छा, यहाँ पे एक बॉक्स है साइंस टिडबिट्स का जो ये बता रहा है कि कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जैसे diabetes, high blood pressure, heart diseases, asthma, kidney failure वगैरह भी, जो क्रोनिक हैं। क्रोनिक का मतलब है जो लंबे अरसे के लिए चलती हैं। ये बीमारियाँ कंट्रोल हो सकती हैं लेकिन क्योर नहीं हो सकती, यानी इनका ट्रीटमेंट है, इनका क्योर नहीं है। ट्रीटमेंट और क्योर में क्या फ़र्क है? ट्रीटमेंट का मतलब ये है कि अगर मुझे हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी है, मैं दवाई रेगुलरली लेती रहूँगी, ये सारे रिस्क फैक्टर्स जो अभी हमने डिस्कस किए हैं इनको काबू में रखूँगी, ये ये सारे पॉइंट्स जो भी हमने डिस्कस किए इन सबको काबू में रखूँगी तो मेरा ब्लड प्रेशर काबू में रहेगा। लेकिन अगर मैं ये सब काम नहीं करूँगी, दवाई छोड़ दूँगी, तो ये फिर दोबारा शुरू हो जाएगी। ये क्योर नहीं होता, इसका इलाज है लेकिन ये ठीक नहीं होती बीमारी। रेगुलर ट्रीटमेंट चाहिए, मॉनिटरिंग चाहिए, फॉलो अप विद डॉक्टर चाहिए, तभी इनको काबू में रखा जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है, ये ख़त्म नहीं हो जाती। हाँ, अगर किसी को शुरू शुरू में है और वो सारी चीज़ें अपनी ठीक कर लेते हैं, डायबिटीज़ भी बिल्कुल शुरू हो रहा हो तब भी अगर ये सारे फैक्टर्स, यही रिस्क फैक्टर्स ऑलमोस्ट जो है ना रिलेटेड है डायबिटीज़ से भी ज़्यादा। अगर heart problem, diabetes, high blood pressure, इन सब में अगर इन चीज़ों को काबू में कर लें तो शुरू में, बिल्कुल शुरू में तो हो सकता है कि रिवर्ट हो जाए बीमारी। अदरवाइज एक दफ़ा ये बीमारी बढ़ जाए तो ये रिवर्ट नहीं होती। और इसकी तरफ मतलब बहुत सारे ट्रीटमेंट्स ये दावा करते हैं, ये दावे जो है ना मतलब उनके ऊपर फ़ौरन समझें कि ये गलत बात है। इनको कंट्रोल किया जा सकता है, ख़त्म नहीं किया जा सकता। It's a life long, अगर ये बीमारी है तो ये आपकी ज़िंदगी का साथी है और इसको आपने काबू में रखना है।